प्रजनी जी से ही शुरूआत कर लेते हैं जी रजनी जी बताईए गुरूजी परणाब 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 गुरूजी मेरा कोश्चन है कि धनुलगन की पत्रिका है और राहू लगन में बैठा है और नवम भाव में पांच ग्रह बैठे हैं जिसमें से की सूर्य भी है ठीक तो सूर्य की पहादशा लगती है और राह कि ग्रह भी जो राशिया काली पड़ी हैं या भाओ खाली पड़े हैं वो भी एक्टिव होते हैं जो भी जिस ग्रह की दशा लगती है उस ग्रह के साथ बैठने वाला ग्रह एक्टिव हो जाता है प्लस उसके तिरकोण में आने वाला ग्रह अक्टिव हो जाता है प्लस जिस पर वहा ग्रह अपनी द्रिष्टी डालता है चाए वो भाव हो या ग्रह हो उस सभी के सभी एट टाइम पे अक्टिव हो जाते है जोतिश का बड़ा ही प्यारा सूत्र है और अगर इसको हम आगे फर्दर देखें कि अगर नाइन्थ हाउस के क्या रिजल्ट मिलेंगे तो इसको देखना पड़ेगा हुई दा बॉस नमंभाव में बॉस कौन है वही रहे नमंभाव को चलाएगा जी कि घर में उसी ही बेटे की चलती है जो बहुत अच्छा कमाता है अच्छा उज्जत कमाता है अब नहीं रह जाता कि वो बेटा छोटा है के बड़ा है जी जी तो जैसे ये ग्रहे चलते हैं न जी जोतिश और कुछ नहीं मानव का ही मनोविज्ञान है जी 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 विद्या को समझना यानि इनसान को समझना ग्रहे वैसे ही एक्ट करते हैं जैसे हम लोग आपस में एक दूसरे से वेवार करते हैं वहां पर भी मितरता का ही वेवार चलता है इस संसार में भी मितरता का वेवार चलता है यहां पर भी लोक वेवार पूजनिये है चरित्र पूजनिये है व्यक्ति की परतिवा पूजनिये है और व्यक्ति का पुरुशार्थ पूजनिये है इसी प्रकार से ग्रह के साथ भी ये सबी चीज़े जोड़ी हुई है ग्रह का पुरुशार्थ का मतलब ग्रह कितन बली है गले ग्रह का सभाव ग्रह की प्लेस्मेंट यह बिल्कुल जो जो बाते में ने बताई हैं वो वैसे के वैसे इंप्लिमेंट अगर हम इन चीजों को बड़े गेराई में समझ ले तो जोतिश बहुत असान है पर जिसका चित अस्थिर है यानि कि जिसका चित अस्थिर है जिसमें भटकाव है आप हिंदी में ऐसे समझें जिसमें मन में भटकाव है वो व्यक्ति जोतिश नहीं सीख पाता है अब मैं यहां पर वो बात नहीं कर रहा हूं किसी मुझे तो पता है कि लगने इस पंचम में बैठा है, और मुझे जोतिश हा गया, मैं उन लोगों की बात ही नहीं कर रहा हूं, जिन्हें किताब को हात लगाने की आउशकता निए, उससे जब चाहे, जब मर्जी क्वेश्चन आप पूछ ले, जोतिश से रिलेटेड, परडिक्शन सास्त्र में लिखा गया है अगर कोई व्यक्ति विद्या का ग्यानी हो तो वो जाती पाती धर्म से भी उपर उड़ जाता है मतलब वो सम्मानिन ही हो जाता है अब मुद्दा नहीं रह जाता सोसाइटी में वो जोपड़ी से आता है या किस जाती से आता है किस रंग का है ये सब मुद्दे खतम हो जाते हैं केवल मात्र जूतिश विद्या को जानने वाले के लिए बड़कथन लिखा गया है प्ढ़ा ही प्यारा कथन है और हम जब तक इस विद्या की इंपार्टेंस को नहीं समझेंगे तो हम चित्त के भटकाओ में बने रहते हैं चित्त का भटकाओ जब तक समाप्त नहीं होता जब तक कन्विक्शन लेवल हमारे अंदर से अचीव नहीं होता और हम प्ठकाओ की क्या स्तिती है कि जोतिष जादू कर देगा जोतिष मुझे अमीर बना देगा जोतिष मेरी किस्मत बदल देगा जोतिष मुझे ये कर देगा वो कर देगा ऐसा नहीं है जोतिस को समझने से अवश्य किस्मत बदल जाएगी और जोतिश को बहुत गेराई में समझने से अवश्य धना जाएगा ये बात है और समझना किसके लिए है या दूसरों के लिए नहीं खुद के लिए क्योंकि वो ग्रहे वो भाव ही समझा रहे हैं जीवन जीना कैसे है जीवन में धन कैसे आता है इस बात की कला जोतिस सिखा रहा है उपाये जोतिस की कला नहीं सिखा रहे हैं उपाये उसे धन न फिर उपाय करें यानि तथे को समझ करके फिर उपाय करें और पुर्शार्थ करना कोई व्यक्ति ना भूले लक्षमी जी अगर टिकेगी तो पुर्शार्थी व्यक्ति के साथ टिकेगी एक तंत्र लक्षमी तंत्र में बड़ा स्पश्ट लिखा हुआ है लक्षमी का का मतलब यह है कि जो आदमी पुरुशार्थी नहीं है का पुरुष का मतलब कि जो यह सुचता है कि मैं बड़े-बड़े उपाय कर लूँगा ब्रामनों को दान दक्षना दे दूगा रम कांड कर लूँगा बड़े-बड़े नुस्ठान कर लूँगा और इंतिजार करूँ कि लक्षमी जी आएंगे और दर्वाजा खटकटाएंगी बस वह उसी चीजों से जिस दिन बंदा भार निकल जाएगा वह अचीव कर जाएगा दूसरा जोतिश को समाज जो है अंद्विस्वास के रूप में देखता है जबकि अंद्विस्वास नहीं यह पक्का विस्व पर वैक्ति का चित अस्थिर का मतलब यानि वो खुद ही अंद्विस्वास का शिकार है जब तक उसका चित स्थिर नहीं रहेगा जिस दिन वह अंद्विस्वास से बाहर निकल जाएगा और तक्षयों को समझने लगेगा उस दिन जोतिश समझ में आने लगेगा है हमारे जोतिश में अक्सर में किलास में पढ़ाता हूं कि मार्ग को पकड़ना पड़ेगा आपको किसी शहर में पहुँचना है तो निश्चित रूप से उसका एक मार्ग है आपके घर से अगर आपको बनारस जाना है तो उसका भी एक रूट है एक मार्ग है अगर आपको कलकटा जाना है तो उसका भी एक मार्ग है उस मार्ग को फाइंड आउट करना होता है जोतिश के माध्धम से और जब हम मार्ग को पकड़ लेते हैं तो निश्चित रूप से वो व्यक्ति को अपने गंतव स्थान में पहुँचने से कोई नहीं रोप सकता अब इस मार्ग में बाधाएं कितनी आने वाली है ये बात जोतिस विद्या आपको समझा देती है कि जो मार्ग मिलने वाला है उस मार्ग में हिंसक जानवर है डाकू है लुटे रहे हैं सडके टूटी फूटी है जल नहीं मिलेगा भोजन की विवस्ता नहीं होगी ये सब चीजे जोतिस विद्या के द्वारा पता लगती है कि हमें पहले से ही मालूम लग जाए कि हाँ इस मार्ग में कठनाईया है जैसे कोई वेक्ति कहता है कि मुझे बदरिनात या मुझे हिमाले जाना है पैदल पैदल उसका एक मार्ग है पहला स्टेप उत्तर दिशा म फिर उत्तर प्रदेश में आ गया उत्तर प्रदेश से कहां से जाए गंगा के किनारे किनारे चलते जहां तक गंगा जारी है डेव प्रयाक तक पहुंच जाएगा आगे फिर वो नदियों को पकड़ता पकड़ता हिमाले तक पहुंच जाएगा इसमें उसको मार्ग के स्ट जो step नहीं समझना चाहता, जो सिर्फ और सिर्फ अंदेवेश्वास की जकड में हैं, जोतिश विद्या उनके लिए बिल्कुल भी नहीं। जो वेक्ति जोतिश को जादू समझता है या जादूगरी समझ जाता है, वो जोतिशी बिल्कुल भी नहीं। वो यह आप से कहें कि मेरे लाइफ के पिछले दो इवेंट बताओ, तो उसने गलत रूट पकड़ दिया है, उसको जोतिशी के बाद जाना ही नहीं चाहिए, वो जोतिश विद्या का कारे है यहीं नहीं, अब यह सच बात कह दो तो लोग बड़े हैरान परेशान हो जाते हैं कि जो जोतिशी पिछली बात नहीं पता लगा पा रहा, वो अगली बात कैसे पता लगाएगा, यह चैलेंज है, समाज से आने वाला, मिलने वाला चैलेंज जोतिशियों के लिए, क्योंकि वो किसी अंतरियामी के पास आ रहा है, या जोतिशी के पास आ रहा है, वो खुद ह अशान्त चित वाला है शान्त चित व्यक्ती ही जोतिश सीखता है और शान्त चित व्यक्ती ही जोतिश का लाब उठाता है अब चाहे वो आपका जातक है वो भी शान्त चित है उतना ही जादा लाब उठाए जोतिश विद्या में पुर्ण विश्वास करके शान्त चित भाव उसे वो अगर गुरु के पास चाता है तो चाहे उसे अपना मार्ग पूछना हो चाहे जोतिश विद्या ग्रेहन करनी हो दोनों के लिए शांत्य चित्त होना बहुत जरूरी है इसे लिए तो हमारे जोतिश में चंद्रमा को बहुत बड़ा स्थान दिया गया है चंद्रमा जरासा गड़बड आ जाए तो मामला गड़बड हो जाता है और समस्या यह है कि हमारे देश में नहीं पूरे वर्ल्ड में सतर परसेंट से ज़्यादा लोगों का चंद्रमा पीड़ित होता है तो आप लोग भविश्य के जोत्सी हो यह बात में इसलिए बता रहा हूं कि तुम्हें क्या फेस करना पड़ेगा तुम्हें अशान्त लोगों को टैकल करना होगा उसके लिए धैरे बहुत धारन करना होगा उनकी बेकूफी वाले बाते सुननी पड़ेगी उनके क्रिटिसिजम को भी सुनना पड़ेगा और उनकी अपनी डिमांड को भी सुनना पड़ेगा कि अगर मैं उपाय ना करूँ किसी नोकर को रख लूँ उपाय करने में तो भी लाब होगा के नहीं होगा तो निश्यत रूप से अब आपके पास समस्या है कि डॉक्टर को तो कह नहीं सकता कि डॉक्टर साब इंजेक्शन लगाना है आपने तो बैटर है कि मैं नोकर को भेज़ दूँ उसको लगा दो आप उनको लॉजिक से समझाएंगे तो बात बन जाएगे समस्या हम जोट्सियों के साथ है जो सामने वाले को विश्वात दिलाना चाहते हैं कि साब हम जादूगर है बस एक बार हमारे दर्शन कर लो हमारे पास आ जाओ तो मारे सारे संकट खतम हो जाएगे अब दुख और दूर नहीं वहां से समस्याएं खड़ी हो जाती है और फिर समाज के सामने वही पिक्चर खड़ी हो जाती है यह कॉम्वणीटी की समाज की समस्या नहीं है जो इस विद्या को साथ लेकर के चल रहा है उसकी साथ समस्या है कि वो सही तरीके से नहीं बोलरा क्योंकी वो बचारा डरता है कि कलाइंट भाग जाएगा दुबारा नहीं आयागा ये बंदा ये कह गा रहे यार जादूगर तो मिला ही नहीं इस चीज़ से ना डरो हिंदुस्तान के जैसे भी हाला आता अगर हिंदुस्तान में कोई भी अगर समस्या है तो उसके पीछे वोट बैंक की राजनिती है कोई सरकार आजाओ जो भी सरकार अपने वोट बैंक को ध्यान में रख करके फैसला करेगी वो फैसला उचित नहीं होगा सारी सरकारे जानती हैं कि हमारे देश की तीन ही समस्या है ब्रस्टा-चार लब बरस्टा-चार को खतम कर देंगे तो अमेरिका नहीं बनेगा कभी भी देश क्योंकि ब्रस्टा-चार एकनॉमी में ग्रीस का काम च रहा 1914 कोई पैसा भी नहीं लेगा तो फिर काम कैसे चलेंगा कि हर कोई काम रोक के बैठ जाएगा पैसे तो लेनी नहीं पहले पूरा काम कर तो स्पीड में कमी आ जाएगी पर अगर उसको सिद्धानतों के हिसाफ से देखे तो ब्रश्टाचार बहुत बुरी चीज़े हर आदमी विरोध करता है कि ब्रश्टाचार तो होना नहीं इसकी तरफ देखो बस दृष्टी वहीं आनी चाहिए जैसे ग्रया के बारे में कहते हैं यह शनी देव कहीं देखो वस मेरी तरफ मत देखो बाकिसों लट लेंगे क्योंकि शनी देव की दृष्टी के अंदर तकलीफें चीपी हुई है दूसरी हमारी समस्या क्या है वो है हमारी आर्थिक विशमताएं वो कोई भी सरकार नहीं मिटा सकती है ना मिटाया है ना अगले 20 साल क्या 50 साल 100 साल में भी नहीं मिटा सकती है कोई कंट्री नहीं मिटा पाया यह सिर्फ हम जो खबरे सुनते हैं कि अमेरिका में बहुत अच्छा है कनेडा में बहुत अच्छा प्लाने में बहुत अच्छा है, वो किसको अच्छा मानते हैं या उसकी बचारे की मानसिकता पर बहुत कुछ निरबर करता है, और अगला है समस्या तुष्टी करण, कि खुश कर दो सामने वाले को, जो चाहरा है उसको दे दो, या उसको लॉलीपॉप दे दो, तो देश की स समस्या है, ब्रश्टाचार जहां पर समस्या है, वहारा पर ये लॉलीपॉप राजनिती भी जो है, अपने आप में एक समस्या है, जातियों का तुष्ठी करण, जातियों में बटवा दो, समाज बढ़ जाएगा, ये अपने समाज में लगे रहेंगे, सब एक दूसरे को नीचे दिखाने में तुम एंज्वाय करो राजनेता हमेशा चाहता है कि हमें कोई डिस्टर्ब ना करे जब हम सत्ता में आए तो कोई ऐसी चीज भैक दो पबलिक के सामने की वो जुटी रहे बस उसी में और हमारी तरफ ध्यानी ना जाए उसका तो यह ऐसे ही राजनीती हमारे ग्रहों के अंदर भी चलती है हमारी कुंडली के अंदर भी चलती है और वो कुंडली में ब्रश्टाचार कितना सेहन करोगे या करोगे वो बात आपके आत्मा कारक ग्रह डिसाइड करते हैं अगर आपका आत्मा कारक ग्रह कमजोर है तो निश्चित रूप से यूँ असेप्ट ब्रश्टाचार और जब आप असेप्ट करते हो ब्रश्टाचार को तो आप उसका विरोध करोगे सिर्फ उपर से अंदर से नहीं यह सिर्फ दिखावे का खेल रह जाता है फिर और कुछ नहीं धन के पड़ती है आपकी क्या सोच है वो आपका अमात्य कारक ग्रह समझाएगा कि धन की सोच क्या है धन कमाना है सबी को कमाना है पर उससे आगे नहीं सोचते हैं कि धन का क्या करोगे फिर हम कहते हैं नहीं जी गाड़ी लेंगे जमीन लेंगे पत्नी के लिए गोल्ड लेंगे बच्चों के लिए मकान लेंगे बस यहीं पर सारी चीजे गड़पड हो जाती है ब्रमान्ड जो यूनिवर्स है वो इस चीज को नहीं स्विकार करता हो पिर यह तो अपना अपना करता जा अपना-पना फिर मुझसे क्या माँग रहा है जभ हम कहते हैं कि हम इस यूनिवर्स को ये लोटाएंगे हम सोसाइटी को देंगे इस धन का हम सोसाइटी में उपयोग करेंगे फिर देखो धन कैसे बढ़ता है करके देखो विदिन थ्री यहर्ज यह एकन चेंज अपनी परसनल्टी को चेंज किये बगएर कोई धन नहीं कमा सकता अगर यह कंसेप्ट हमारे क्लियर हो जाएं यह कंसेप्ट किसी फिलोसपी के नहीं है गलत फेहमी के शिकार हो जाते हो कई बार कुछ लोग लिग भी देते हैं फिलोसपी ज्यादा समझाते हो अरे मैं क्या बताऊं यह जोतिस की फिलोसपी है भाई मेरी नहीं है यह या किसी और बाबाजी की संत महत्मा की दीवी फिलोसपी नहीं है यह जो है जोतिश विद्या की ही फिलोसपी है आप कुछ नहीं यह काम करना शुरू करें कि यार सो आदमियों को भोजन किराऊंगा, सो लोगों को खाना खिलाऊंगा, मेरा खर्चा पचास अजार रुपे है, पर भगवान अभी मुझे सत्तर अजार रुपे महिना ही मिलता है, अगर आप एक लाख रुपया कर दो, तो मैं जो तीस अजार रुपय एक्स्ट्रा मिलेगा, उसका मैं ये कारे करूँगा, जो पुन्ने के कारे होंगे, जो भी एक आम आदमी के काम आने वाले कारे होंगे, गरीब के काम आने वाले कारे होंगे, निश्चित रुप से एक लाख पर कब पोच जाओगे, मैं तीन साल की बात करा हूँ, it may be six month और one year, हर रोज सोचो बोल सोचो बोलो, सोचो बोलो, पैसा बढ़ जाएगा, लोगों को दिखाने के लिए तो दिखाना है कि मैं एक लाख रुप महिने कमाता हूँ, आप आ जाओगे еक लाख रुपे महिने पे, हाँ, जितनी सोच रखते हैं, उस से जल्Дी आ जाओगे, एक साल की सोच र då, छै महिन तो उस तरह के कुछ चीजे चाहिए, समसान भूमी में जाओ, पीछे मुढ के मत देखो, आगे मुढ के मत देखो, भूत प्रेट से हाई हलो हो जाए, तो उससे बात चीत मत करो, तो पचारे भूत प्रेट कहा हाई हलो करने आ रहे हैं, यह आपकी सुसाइटी का कोई बंदा म पाडशाला का उप्देश है, जोतिश के माद्यम से, और यह जो भी फिलोसपी है, यह सब जोतिश की फिलोसपी है, यह कोई विसेश सास्त्र की कोई फिलोसपी नहीं है, चाहे फिर आप उस धन को पाड़ पूजा में लगाएं, मंदर में दान पुन करें, ब्राहमनों के क कल्यान के लिए कुछ करें, बिद्वानों के कल्यान के लिए कुछ करें, जो संस्ताइं अच्छा कारे कर रही हैं, उनको स्पोर्ट करें, एंजियो को स्पोर्ट करें, गव माता को स्पोर्ट करें, आप फिर किसी को भी अपने, जिसको आप उन्ने दायक काम समझतें, उसक को स्पोर्ट करें कि उनके क्या कारे हैं उनके क्या कारे कर सकते हो तन से मन से या धन से वो आप स्पोर्ट करें जब हम देना शुरू करते हैं जब हम बाटना शुरू करते हैं तो लक्षमी जी अक्टिबेट हो जाती है आपके ग्रह अक्टिबेट हो जाते हैं कहीं पर भी ब पूछूं यहां मुझसे पूछे कि गुरुजी एक ग्रह बता दो जो धन देता है कि समस्या हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी जूट बोलना पड़ेगा फिर हम कहते है अरे धन का कारक ग्रह सिगनिपिकेटर प्लैनेट जो उपीटर पीचा चुडा लिया क्या ब्रसपती धन देता है यह ब्रसपती के जो विद्वान भेकती ओ तो बचार ग्रीपी में बीचे हुएं वासरम हों बैठे हो जंगल हों स्कूल चरा है च्छोटा प् south स्कूल चला रहे हैं मेरी तरह कोई बाते कर रहे हैं कोई शिक्षा की दे रहे हैं कोई और कर रहे हैं धन उनके पास नहीं आएगा यानि कि अन्य ग्रहों का साथ लेना पड़ेगा इसलिए एक को रिस्पॉंसिविटी नहीं तो ग्रह में अभी मान हो जाए कि उसमें गमंड आ जाए कि मुझे करेगा तो मैं करूंगा फिर हम कहते हैं लक्षमी जी की पूजा करेंगे लक्षमी जी का मंतर जब करते हैं लिखा हुआ है सास्तर में यह तो रिशीगत बात है अब तो लक्षम लक्षमी जी को आबद कर लेंगे लक्षमी जी को मुझबूर कर देंगे आ जाएगी लक्षमी जी के हाथ में भी नहीं दिया पूरा उसको का तुम स्वामी हो समस्त धन की पर ऐसे नहीं बाट देना ऐसे बाटी नहीं सकती बिना नारायन की अनुमती के वो कैसे बाट सकती किसी को कैसे दे सकते तो नारायन कोन है नारायन हम सभी के पालन करता है मलब जिसने हम सभी की जिम्मेवारी ले ली कि तुम्हारे जीवन में जब जब जो जो चाहिए होगा वो प्रवाइड कराने की जिम्मेवारी मेरी है पर नारायन के हाथ में सिर्फ जिम्मेवारी दी है धन को लक्ष्मी जी से लेना पड़ेगा समझ रहे हो बात को एक के हाथ में कुछ नहीं दिया वो लक्ष्मी जी से कहेंगे बाई इस वेक्ति को दो और नारायन कोने पुर्शार्थी विक्ती ही नारायन है जबी तो कहते हैं नर से नारायन बनना नर से नारायन बनने का मतलब यह नहीं कि वो हार पहल लेंगे और मुकुट लगा लेंगे और नारायन बन जाएंगे और पोटू किच्वा लेंगे वो नारायन नहीं नर से नार responsibility उठाते हैं और जोजसी के पाद मैक्सिमम लोग आते हैं ये सोचने के लिए कि मैं जिम्मेदारियां ना निभाओं तो अच्छा कोई ऐसा उपाए बताओ मेरे पिंड छुटे ये जो जिम्मेवारिया ना ये पिंड छुटे बस किसी तरीके से है कोई उपाए तो बताओ अब उस व्यक्ति को कैसे समझाएं लक्षमी जी बिना पुर्शार्थ की व्यक्ति के पास बिना पुर्शार्थ की उस व्यक्ति के पास आती ही नहीं वो धन के सपने देख रहा है मुंगेरी लाल के हसीन सपने पुर्शार्थ तो करना पड़ेगा और पुर्शार्थ ही ना पर हैं आप उमीद करते हैं जो लोग अपने माबाप की रेस्पोंसिबिलेटी नहीं ले सकते हैं जो बहुंए अपने साथ ससुर की रेस्पोंसिबिलेटी नहीं ले सकती हैं लक्षमी जी कहती ही इनमें साम्हालने का तो सामर्थे नहीं है जो दिया है उसे ही नहीं साम्हाल बुद्धी के साथ एक शब्द लगा है कुबुद्धी लक्षमी के साथ जैसे एलक्षमी होती है और एलक्षमी ही कुबुद्धी है वैसे सास्तर में लक्षमी जी की बहन का नाम एलक्षमी है उनकी सिस्टर का नाम एलक्षमी है पर एलक्षमी को बताना हो तो कुबुद्ध से किया जाता है वो ए लक्षमी उनके घर में प्रवेश कर जाती है जिसको लक्षमी समझते हैं वो उसका दुर्पयोग आरम कर देते हैं अपनी कुबुद्धी के द्वारा ना संतान के लिए कुछ कर पाते हैं अपनी इगो को सैटिस्फाई करने में लगे रहते हैं उससे ज जदा कुछ कर ही नहीं पाते हैं अरे कुछ नहीं अपने गली के कुत्तों की जिम्मेवारी उठालो अपने शैर की गवशाला की जिम्मेवारी उठालो ज्यादा नहीं थोड़ी सी उठालो मंदर की जिम्मेवारी उठालो तुम्हें जिम्मेदारी कितनी उठाई हैं यह ड प्रवचन देने में कौन सा कुछ लगता है रामायन में भी लिखा है परवचन कुषल भहु तेरे कि परवचन करना तो बहुत इजी है उसमें कुषलता हासिल है पर यहां तो परिवार की जिम्मेदारी नहीं निवाई जा रही है आप कह रहे हो गौशाला की दूठालो मंद आपको हमेशा पास्ट में रहता है द्यान से समझना चित आपका भुष्य में रहता है और ब्रेन आपका पास्ट में रहता है आपने आज तक जिम्मेवारी नहीं उठाई जैसे दिमाग को बोलो गह रहे जिम्मेवारी उठा लेतें गुरुजी कह आज उठाई लेतें देखा जाएगा दिमाग केगा बेवकूप हैं tip 10 अजार रुपे पेड़ फिलगते हैं तेरा दिमाग खराब हो गया है उसे समझा देगा यह सब जिम्मेदारियों में कुछ नहीं रखा घर की जिम्मेदारी उठा सिर्फ क्यूंकि दिमाग में वही बड़ा पड़ा है कि घर के अलावा सोचना नहीं है तो हमें छोटी छोटी स्टैप उठाने कि आज मैं मंदिर जाऊंगा तो दो गरीब बच्चे जो मिल जाएंगे उनको लिए मैं एक एक चोकलेट दूँगा मैं कुछ नहीं करूंगा मैं अदा किलो मिठाई दूंगा मैं अचलो मैं एक लडू खरी दूँगा दस रुपे का बीस रुपे का बस वे मैं मंदिर की गुल्लक में सिर्फ 10 रुपए चड़ाओं तो 10 रुपए चड़ाओ 45 दिन करके देखो करके देखो जूनिवर्स आपको 10 रुपए के गुलाब जामून या 20 रुपए के गुलाब जामून को नहीं देखता आप एक टन भी बाड़ दोगे उससे कुछ नहीं होगा बात है जिम्मेदारी की जिम्मेदारी लेना और जिम्मेदारी को निभाना यही नरसे नरायन बनाने की परक्रिया है और हम जैसे मैं कहता हूं बहन बेटी का रिण है घुरा आ जाता हूं और बाप रहे कहां से आ गया यह रिण अरे गुरुजी मैंने तो कुछ नहीं किया यह कहां से करजा ले आया है मैं जबी कहूं मेरी बहन आती है ले जाती है मेरे को मूर्ख बना रखा उसमें यह था चक्कर तो वचारा टिंशन में आ जाता है कहता है इससे मुक्त होना है वो इससे भी मुक्त होना चाहता है बेन बेटी के रेंड से भी मुक्त होना चाहता है तो रेंड तो रेंड है रेंड का मतलब ही कर जाए पित्र रेंड से मुक्ति चाहते हैं सभी लोग पित्र का मतलब ही पिता पित्र रिंड से कैसे मुक्ति पाओगे हम उस चीज समझ नहीं पारते पिता या पिता तुल्ले व्यक्ति की सेवा की जिम्मेदारी उठा ले निश्चित रूप से पित्र रिंड खतम हो जाएगा अरे वो जो बुजुर्ग आदमी आपके लिए प्रार्थना करेगा वो प्र प्रार्थना नहीं कर पाते जितनी गहरी प्रार्थना एक बुजुर्ग आजमी अपने बेटे पोतों के लिए करता है क्योंकि पोता जो है उसका लास्ट बेस्ट फ्रेंड होता है लास्ट बेस्ट फ्रेंड और पोते के लिए दादा उसका पहला बेस्ट फ्रेंड होता है लाइफ का और गर में बहुँए क्या करती हैं बोला बेस्ट फ्रेंड को हटवाओ ये दादा को निकालो पोते को हटाओ जब वो पोते बड़े हो जाते हैं फिर कहते देखना अचारे जी बेटा सुनता नहीं है अरे भाई बेस्ट फ्रेंड से तो हटाने वाले आप ही थे व वो जो सत्तर साल का ग्यान लेके बैठा हुआ जीवन का असली ग्यान असली पूंजी उसकी क्रोड की कीमत वाला फ्लैट नहीं है प्लॉट नहीं है जमीन नहीं है फैक्टरी नहीं है असली कीमत तो उसका सत्तर साल का अनुभाव है अनुभाव से ज़्यादा कीमती कुछ नहीं होता वो आपने बच्चे को देने से रोग दिया वो समझा देता कहां डरना और कहां नहीं डरना ममाज बॉआए ना पतनी को सुख दे पाते हैं ना इस संसार को सुख दे पाते हैं और जो दादा के बॉआए होते हैं वो दादा बनके जीवन में उबरते हैं कि ध्यान डगना जिस छेत्र में कुछ जाएंगे वहीं दादा बन जाएंगे नोकरी कर लो चे बिजनिस कर लो वो दादा बनके उबरेंगे क्योंकि बच्पन से दादा का ग्यान मिल गया तो हमारे जोतिष में दादा कौन है पिता तो सूरज है दादा कौन है अब ब्रस्पती से आता है धन क्या सूत्र कहा था हमारा कि ब्रस्पती जो है वेल्थ का सिगनिफिकेटर है अब उसी की जड़ काट दी आप ढूंड रहे हो आप उसको इंजिनियर बना रहे हो उसको डॉक्टर बना रहे हो अरे भाई चाह आठ फेलो बंदा करोड़ रुपे कमा जाएगा अगर धनकी हिलाल सा है तो उसको सत्तर साल का ग्यान चाहिए फिर वो भटकेगा जोट्चियों के पास ब्रामनों के पास साधूं के साथ संतों के साथ वो लूटते रहेंगे बड़ी अच्छे तरीके से जब तक उसको समझ आएगी समझ कब आएगी जब उसका रहू जागेगा और रहू तो जागता ही ब्यालीस में वर्ष में है अपने आप से अपने आप से पहले जगा सकते हो रहू को पर रहू को जगाने की जिम्मेवारी भी इसी के पास है गुरू के पास समझे बात को और वो दादा था वो दादा था दादा जो ए रहू को 19 साल की एज में जगा देता है यूं बलीव इट इसलिए हमारे लाल किताब बड़ी प्यारी है वो लिखती है कि 19 साल में रहू एक्टिवेट बट कैसे 19 साल के पोते को दादा समझाते तब बिटा डील कैसे करना इस पब्लिक को ममाज बॉइज पापा बॉइज 19 साल में तो सही डंग से कपड़े पहनना तक नहीं सीख से उनको यह नहीं पता कि कहां पर क्या कपड़े पहन के जाने दादा ही सीकाता है बेटा यह हमारे मित्र है इनके पाउं चुछ एं कि बदादा ही समझा देता है बेटा आने वाले को नमस्कार करो कितनी चीज़े Thousands माथ तो समझाती है यह तो चुडं टाइप की यह तेरी ताई जो ज़्यादा आथ हो जोडने की जोड़ते नहीं, इसके पाद जाने की जोड़ते नहीं, सब्सक्राइब बात को, वो समझा क्या रही है, मुद्धा ये नहीं कि हर महिला ऐसी होती है, बहुत बिलकुल भी, महिला ये बहुत ग्यान देती है अपने बच्चों को, पर कभी-कभी वो भूल जाती है कि right or wrong के decisions का दादा नहीं बूलता है 70 साल का ग्यानि आदमी कहां जूता लगता है और कहां चपल लगती है और कहां पर जुकने से फायदा होता है और कहां पर अड़ जाने से फायदा होता है वो जुकने की कला और अड़ जाने की कला दोनों कलाएं अपने दादा से सीखता है और बहुत जल्दी एज में अब सोचो जो 19 साल का लड़का सीख के निकला है उसको या कहां से ये फ्लैट में रहने वाले लोग बिना दादा के जीने और जीवन में आने वाले लोग कहां कमपीट कर पाएंगे किताबी कीडा बना तो दोगे किताबों में रखा क्या है हमारे सलेबस की कलास में तो ये तक नहीं बताया गया कि जीवन में खाना कैसे खाना है वो भी कलासों में सीखना पढ़ रहा है वो भी आपने वर्टसेप पे सीखना पढ़ रहा है जिसमें सत्तर परसेंट तो यही नहीं बरोसा की है सही भी बता रहा है कि गलत बता रहा है शादी कैसे करनी है ये किस सलेबस की किताब में लिखा है लड़की कैसे चूज करनी है किस सलेबस में लिखा है कौन सी इनिवस्टी ही है जो बता रही है लड़का कैसे चूज करें बता रही है नहीं बता रही है फिर हम कहते है इस माई बैटर हाफ और बैटर हाफ चूज करना नहीं सी का पच्चेस साल तक भी आपको कला सिखाई किसने सिखाई ही नहीं भागवान बरों से पिर हम गलतियां का जाते हैं फिर कहते हैं अरे घ्रह खराब हो गे तो खराब हमारे बच्राब से हमारे आसपास के लोगी कर देते हैं बस फिर एक ही सक्स बसता है यह ले किसी को कोई अच्छा गुरु मिल जाए अब गुरु मिलना अच्छा कोई बड़ी बात नहीं है उससे भी बड़ी बात कि वो अच्छा शिश्य बन जाए जिवी तो बात बनेगी डाई-डाई में कैसे फिट होगी आप फिट ही नहीं हो गया एक उपर एक नीच नहीं भाई गुरु मिल गया अच्छा पर शिश्य तो अच्छा नहीं मिल रहा यानि कि शिश्य शिश्य तो कोच स्विकार ही नहीं कर रहा तो कैसे आगे चला जाए मैं अक्सर जब भी कहता हूं अपने विद्यारतियों को टेकनीक के पीछे मत भागो टेकनीक तो जखक मारके आपके पास आएंगी जो सीखना है वो सीखो मुझसे वो गया गुरुजी है तो छोड़ो गुरुजी की क्लास अगली बार फीस मत दो गुरुजी का एड़ रेमेडी नहीं बताई जा रही अभी तो अरे यार हम तो बड़ी उमीद करके आये ते अभी तो टेकनीक नहीं सिखाई जा पाएगा हमें रोकने की जुरूरत नहीं है जिस आदमी में इतना भी सेंस ना हो कि रुकना है कि भागना है वो किसी की कुंड़ी क्या पड़ पाएगा क्या किसी के जीवन के मार्ग दर्शन कर पाएगा नहीं कर पाएगा तो कभी-कभी गुरुजी परिक्षा लेते रहते बीच बीच में भाग जाते हैं लोग भागना उनका अच्छा है समाज के लिए भी और उनको खुद के लिए भी नहीं तो वो समाज के लिए दुश्फल परदान करने वाले होंगे, अच्छा रिजल्ट नहीं देने वाले होंगे, जब भी आप समझना कि ग्रह समझ में नहीं आ रहें, बस ये देखो इस ग्रह का समझ किस से है, हमारे आस पास कि किस वेपती के साथ इस ग्रह का समझ है, वो देखो आपकी जीवन में व हो क्या कर रहा है सूर्ज नहीं समझ में आ ばहा पिता जी को समझ हो पिताजी आप से क्या विवार कर रहे हैं first पिता से आप क्या विवार कर रहे हैं पिता जी का विवाद ठीक नहीं है समझ्जा सूरिज ठीक नहीं मिला पिता ठीक नहीं मिले मिन्स सूरिज ठीक नहीं मिला माता ठीक नहीं मिल रही है माता बड़ा अच्छी नहीं लग रही है मलब चंद्रमा अच्छा नहीं मिला बेहन अच्छी नहीं मिली है बुद्ध अच्छा नहीं मिला भाई अच्छा नहीं मिला आपको जो जो चाहिए वो यहां इस धर्ती पे है जो आप ग्रहों को ऊचा उठके दिख रहे खड़े में गिर जाओगे करके चलने से कोई लाब नहीं होगा सीधा खड़े में गिरो बुद्ध नहीं होगा यह सब नोके-नोग रहा आपके आसपास हैं नोके-नोग रहा हमारे शिरीर के अंदर विद्धमान है कहीं बाद जाने की जोड़ुत ही और इंसान अपने आप में अकेला दस्वाग रहे जि समस्या कहां आती है लोग कहते जी भाई पहले से तो ठीक था अब खराब हो गया ये कैसे कह सकते हो अब मैं क्या पकड़ू जी मंगल अच्छा के मंगल बुरा आज के हिसाब से तो मेरा मंगल बुरा है और पहले के हिसाब से मेरा मंगल अच्छा था ये कुंडली में कैसे बदलाव आया ये कुंडली का बदलाव नहीं है ये तुमारे चाल और चरित्र का बदलाव था तुम उसको पकड़की नहीं रख पाए मिला तो मंगल अच्छा था तुमने खराब कर लिया इसे कहते हैं दसवा आदमी खुद जो वो खुदी है करम क्या कर रहे हूँ कि चोटी बात प्रोपटी में लड़ मर रहे हूं किसकے लिए सब संसार से विदा लोगे सब यहीं पर किसके पbowíre बच्चे कैसे बातेंगे उसको तुम्हें खबर भी नहीं हुगा कितनी बुरीतरीके से तुमारा जिसके लिए तुम लड़ मर गए भाइयों से, बेहनों से, परिवार से, अपनी परजेंट की खुशियों में आग लगा दी खड़ी-खड़ी तुमने, किसके लिए, आने वाली संतानों के लिए, और जो संताने उस प्रोपर्टी पे जगडा करेंगी, वो अपनी संतानों को क्या देके जाएंगी, वो सब कुछ होते हुए भी इंसान अपने जीवन से अंसाटिसफाइड होता है ये है पित्रदोश का सबसे बड़ा इफेक्ट गरीब आदमी तना दुखी नहीं है क्योंकि वो स्विकार कर लेता है कि हां मुए हूं गरीब मुझे बीस हजार प्या मैना आता है मैं बीस हजार में गुजारा चलाओंगा वो अपनी सेटिंग कर लेता है समझ से अमीर के साथ है कि सब कुछ तो है मेरे साथ पर सुखी क्यों नहीं हूं मैं ये पीडा गरीब होने से भी बड़ी पीडा है इसलिए तो पितरदोश को बड़ा घड़ बानते हैं और क्या मैं कहता हूं कि तीन बार कराओ पितरदोश शान्ती पांच बार कराओ पितरदोश शान्ती मेरा एक ही सोच है इस बाने पठ्थ साल में तो याद करेंगे कि हम कहां से आये थे कौन थे वो लोग एक दिन तो बैठके शुक्रियादा करेंगे कि बाओ जी दादा जी जो छोड़ के गए हो आइटम इस धर्ती लोग के ओपर अब उसके ओपर कुछ ना कुछ करो तो वो समझ रहे हो ना बात तो जो भी कंबिनेशन है हमारी जनम पत्रिका में वो कंबिनेशन आप और हम है बस ये समझ लगए कोई गवराने की जोड़तनी होती पांच गरे इकठे हो जाएं चार हो जाएं क्या फरक पड़े गया पांच इकठे हैं का मतलब ज्यादा लोग इकठे होगे एक कमरे में या गर के अंदर पांच लोग इकठे हो गए कमरा कौन चलाएगा मला बाज राशन कितने बज़े आएगा दूद कितना आएगा गर में सबजी कितनी आएगी ड्राइफ रूट्स कितना आएगा फूल डिसाइड इंट तो आप कहेंगे ये की आदमी और कौन जो जीत जाएगा आप कैसे जीत जाता है इंसानों में भी तो होती ना अंडर्स्टूड बात है जिसकी चलती है चलाएगा कौन जो ज़्यादा पुर्शार्टी होता है वो चलाता है मैंने क्या कहा पती अगर बहुत अच्छा कमाता है डेफिनेटली उसी की चलेगी पतनी ज़्यादा कमाती तो अब कहने के बात ही नहीं किसकी चलेगी पती की हिमत है वो बोलदे रहाज मुझे बड़ी हसी आती है लड़कियां कहती है पती ऐसा मिलना चाहिए कि बात मेरी माने पर मैं गुरुजी एक लाख रुपे पर मुन सैलरी पे हूँ थीन तीन लाख रुपे वाला मिलना चाहिए मगद दो बात एक साथ नहीं होगी तीन लाख वाला तो मिल जाएगा पर सुनेगा नहीं तिरी एक पैस से की सुनने बात यह दो कंबिनेशन देखने वालों की शादियां नहीं होती जल्दी सी हो लेट हो जाती है एक सोच लो भाई दोनों में से क्यों कंफ्यूज हो पती सुनने वाला चाहिए तो पचास हजार वाले साथ हजार वाले से कर लो शादी वैसी सुलूट मारेगा सुबह शाम की अलाख रुपे लेकर आती है क्यों तो भरी थाली को लात मार रहा है खम खाई के पंगे कर रहा है कि फिर भी बचारा कंप्रोमाइज करने की कौशिश करेगा ज्यादा पैसा कमाने वाला कैसे कंप्रोमाइज कर जाएगा भाई तो नहीं मानेगी तो ले तु भी पचास हाट लाग लग रुपे बिदा हो मैं दूसरी लाओंगा छोड वेरा पीचा कोट भी क्या कर लेगी कोट कुछ नहीं करती है कोड तो आपको अलग करने का एक प्रॉसस है जोडने का प्रोसस नहीं है कोड कचेडी हम सोचते हैं और इतनी जल्दी भागे जाते हैं कचेडी में जैसे व वो अलग करने का process से उस जगह पर वहां कोई मिलने का process नहीं चल रहा है कोई बड़िया coupling process नहीं चल रहा है वहाँ बागे जा रहे हो चोटी चोटी बातों पे वहां तो अलग हुगा गलती तो हम उसी समय कर रहे हैं जब हमने शादी करनी होती है हमारी demands गडबड हैं, हमारी चाहते गडबड हैं, जब हमारी चाहते गडबड हो जाती है, तो result वी ऐसे ही आ जाती है, भर रोते क्यों, सोचा भी तो तुम नहीं था, चाहा भी तो तुम नहीं था, अब जो है उसको भुग तो, फिर कहेंगे हम जिम्मेवारी नहीं पर नर से नारायन बनना तो सिखा दो गुरुजी कोई तो मंत्र दे दो वास कोई माला मुला दे दो कोई जबते रहेंगे नर से नारायन बन जाएंगे बाई साब एक पैसे का कुछ नहीं होना जाना नर भी नहीं रह पाओगे नारायन की तो बात ही छोड़ दो जिम्मेदार व्यक्ति पुर्शार्थी व्यक्ति ही विष्णुजी का रूप है लक्षमी वही लक्षमी कौन है लक्षमी लक्षमी जी को पढ़ो तो सही लक्षमी जी के गुण क्या थे जो महिला के जो उन फाइदा उठाती है कि सी फचारे पती को बतादो स्थी श्राप है है पत्नी की सेवा कर और जराजा जबी तू प्रेशान देख ले गुरुजी ने खाता स्थी श्राप है अब तु नहीं बोलेगा अगर ने तो मैं एक आदा शराप ओड़ दे दूंगी तेरे लक्षमी बनना पड़ता है नारायन बनना पड़ता है यह होता कुछ नहीं है जो कुछ है करना पड़ता है यह करम लोक है यह जो करम करेगा वो जीतेगा सीधी सीवा जो करमट बढ़ेगा अब वो पुरुश हो चैस्त्री ओ जो इस्त्री लक्षमी सवरूप बन जाती है बन जाती है तो बन जाती है और नारायन की क्या हिम्मत जो उसको मना कर दे मैक्सिमम महिलाओं की यह समस्या है कि हमारा पती हमारी इज्जत नहीं करता अब यह कहते हैं लक्षमी बन जाओ क्याते हैं हम तो आल्रेडी है आल्रेडी नहीं हो वो भी बनना पड़ेगा लक्षमी बनना पड़ता है कोई केवल मात्रियोनी में आने से कोई कुछ बन नहीं जाता है सबको करना पड़ता है अगर हम कहते हैं कि हम इस्तरी का गुण क्या है इस्तरी में क्या गुण है इस्तरी प्रेम देने का गुण है जो पुरुष में नहीं है पुरुष केवल प्रेम चाहता है देने का गुण किस में देने का गुण तो इस्तरी में भगवान ने दिया उसको है वो तो लेना चाहता वाई उसके पाद देने का गुण नहीं है ये प्रेम वो तो केरिंग है वो तो केर कर सकता है आपकी रक्षा कर सकता है केर कर सकता है पर प्रेम देने का गुण तो इस्तरी में पर इस्तरी कहते हैं नहीं पुरुष प्रेम दे इसका मतलब उन्हें यही नहीं मालूम प्रेम है क्या इस चिडिया का नाम है प्रेम मैक्सिमम लड़े बैठें पती पतनी प्रेम नहीं मिल रहा प्रेम नहीं मिल रहा तुम्हें यह अब love marriage कर लो 6 महिने में पूट बाग जाएंगे भाई ये love था कहा फिर ये तो बता दूं किसकी जेम में रखा था love लड़के लड़की ने बोला जी बदल गया बंदा बदल गया अब बंदा तो वही है तुम्हें यही नहीं बता था love क्या है तो ये कौन सी पुस्तकों में लिखा है हों सी युनिवस्टी में सिखाया जा रहा है ऐसा नहीं है इसलिए जीवन में गुरू की आवशक्ता है यह बहुत इंपॉर्ट है तीक है रजनी जी मत गबराओ मांच करे कट्थे होगे च्छे होएं चासारे कट्थे होजाओ कोई दिक्कत नहीं है ये जी नवच्का अद बुद्ध ग्यान इस ग्यान के सामने मेरा एक बहुत चोटा सा गुरू जी सवाल है मंगल बद पे कल हमने चर्चा करी थी परसो भी क्लास में था आपकी मैंने दो तीन वीडियो देखी मंगल बद पर लेकिन जो परसो चर्चा ही उसमें आपने सूरज क का 3, 7, 10, 12 का नहीं बोला था तो मैं कन्फूज हो गया कि जब सूरज उसमें होता है तो वो मंगल बद माना जाएगा या नहीं? केवल सूर्श से नहीं होता है ये कभी कभी क्या होता कि बताने की टेक्निक में थोड़ा सा मेरा डिफ्रेंस होता है हर पर वो उसके अंदर cover होता है हो अलग सुत्र से तो हम कई बार नहीं समझ पाते हैं कोई ऐसी बात नहीं केवल गूरे के तीसरे में भाव में बैटने से अपने को मंगल बद नहीं समझना है ठीक है और गुरुजी एक और चीज़ जैसे एक जैसे तीन पीडी करें है और यहसे कोई आता है जिनके घर में तीन चार जिनों को मंगल बद है तो अगर हम एक मैं एक यूपाई को उधारन ले रहा हूँ जैसे तामे के लोट मंगल बद का मनोविज्यान वो जो है मतलब कि इस मंगल बद के उपर मैं ने बढ़ा बारी डेंट मारा है कि ओसम्मनोविज्यान क्या है उसको समझा यह जो वेक्ति मंगल बद के बाद इस वीडियो को सुन लेगा उसको मंगलबद का concept क्लियर हो जाएगा मंगलबद का मनोंविज्ञान क्या है कि मानेशिक स्थर पर क्या परिवर्तन होते हैं मंगलबद के होने पर तो उससे डरने की आवश्यक्ता नहीं है मंगल बद हमारे माता पिता और हमारे दादा दादी के द्वारा किया गया बद जुबानी है शब्दों की हींसा ये हमारे पुर्वजों ने की दूसरों के साथ वो ट्रांसवर हो गई अब हमारे पास है न तो पित्र भी ऐसे तोड़ी न कोई यूँ मान जाते हैं वो भी कुछ न कुछ ऐसा ट्रांसवर करके जाते हैं कि याद रखो तुम मुझे नहीं याद करते हैं कुछ न कुछ करके जाऊंगा घड़ बड़ एक और गुर जी बैठा है कहां ना बैठा है मंगल बद के जो अधर सूत्र हैं उनको याद रखें वो डिसाइड करेगा कि मंगल बद हाँ अब मंगल बद हो करके वो अस्टम में बैठा है तो ज्यादा खराब हो गया लगन पे आ गया तो ज्यादा खराब हो गया कि मंगल बद आया कहां प गुप्त उर्जा के साथ गुप्त हमारी सेक्स्वल इच्छा हैं अब मंगल बद होकर के महा गया यानि कि उसको कोई लेना देना नहीं है कि मुझे किस से रिलेशन बनाना है मुझे मेरी महतोकांशा को पूरा करना है लगन का मंगल बद हो गया तो छुड़ी छुड़ी बात पी इतना जल्दी अग्रेसिव हो जाएगा कि बाद वे जैसे ठंडा होगा करे यार हो गई ना गडबडबात कही दिया जिसको बोली बड़े दिन से मन में था पीछा ही नहीं छोड़ा उसका तो यह समस्या है अब वो अच्छे भाव में मंगल बद हो जाए तीसरे भाव म अपनी करेंगे जो काम उसको नहीं भी करनेंगे उन कावों भी बुसा रहे है इसके अलावा समझाने से महानेगा आगर उसने नियंग बनाना कि पूरी गली में जाड़ु लगा नहीं तो लगाएगा वह करसे नहीं मंगल बाद का मतलब जुना माने को दॉक्तर समीता समीता